मेरे प्यारे बच्चों, स्टार्ट करते हैं इस क्लास को और इस क्लास में क्वेश्चन सॉल्व करवाएंगे। और पिछली क्लास में बेसिक कंप्लीट करवाया था एक्सरसाइज 11.2 का। अगर आप लोगों ने कंप्लीट नहीं किया है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, कंप्लीट कर लेना। और इस क्लास में क्वेश्चन सॉल्व करवाएंगे, तो फटाफट वीडियो को लाइक कर दो और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दो अपने फ्रेंड सर्किल में, क्योंकि मज़ा आने वाला है इस क्लास में, उड़ने वाला है गर्दा वन बाय वन क्वेश्चन का। आपको दिख रहा होगा क्वेश्चन पहला बताया गया है, find the angle phi for each one of the following curves. पहले क्वेश्चन में पांच पार्ट हैं, जिसमें पहला पार्ट आपको दिख रहा है और यहाँ पे लिखा भी है one of the following curves. हर एक पार्ट में आपको सिंगल ही कर्व मिलेगा, हर एक पार्ट में आपको सिंगल ही कर्व मिलेगा जो आपको दिख रहा है। फर्स्ट पार्ट में टू ए के upon R equal one plus cos theta. यहां से आपको एंगल फाई फाइंड करना है। अब आपको ये बताना है एंगल फाई फाइंड करने के लिए फार्मूला कौन सा लगेगा, क्योंकि बेसिक आप लोगों ने पढ़ा है तो बता सकते हो कि किस फार्मूले से एंगल फाई निकलेगा। बता देते हैं भाई, देख लो यहाँ पे अगर हम फार्मूले की बात करें तो टेन फाई के इक्वल आर डी थीटा के अपॉन डी आर, ये फार्मूला लगेगा। आपको यहां से इसकी वैल्यू निकालना है, आर इंटू में d theta upon d r. Value जब निकल आएगी इसकी तो ये फार्मूला हम लगा लेंगे और फाई फाइंड कर देंगे। इतना क्लियर हुआ? आपको लिख लेना है द गिवन कर्व, यहाँ पे लिखते हैं सॉल्व। सभी स्टूडेंट लिखो द गिवन कर्व। क्या बोलेंगे हिंदी में? दिया गया वक्र बोलेंगे। और आपको जानकारी होना चाहिए 11.1 एक्सरसाइज में और 11.2 एक्सरसाइज में कर्व पर ही काम होगा। सबसे पहले आपको कर्व ही लिखना है, समझ गए? चाहे एक्सरसाइज इसकी बात करें चाहे इसकी बात करें, तभी यहाँ पे लिखा है दिया गया वक्र। अब लिख लो तो टू ए के अपान क्या है, आर इक्वल में वन प्लस का कॉस थीटा, यही है। क्या करना है यहाँ पे, जब आपको कर्व मिलता है तो डिफ्रेंशिएट आपको करना है। बताते हैं भाई फिक्स डिफ्रेंशिएट किसके विद रिस्पेक्ट टू करोगे, differentiating with respect to theta के। आपको कर्व मिलेगा, डिफ्रेंशिएट करना है विद रिस्पेक्ट टू थीटा के, ये फिक्स है, समझ गए। तो यहां पर पहले आर की वैल्यू निकाल लेना है, क्योंकि जो आर आपको रखना है अंश में, क्या बोलेंगे, न्यूमरेटर बोलेंगे, अंश में आर रखना है। यहां पे क्या है, डिनोमिनेटर में, तो आर को न्यूमरेटर में बनाना है। उसके बाद डिफ्रेंशिएट करना है विद रिस्पेक्ट टू थीटा के। ये जानकारी आपको होना चाहिए। तो यहां पर हम क्या करेंगे, आर की वैल्यू निकालेंगे। सभी स्टूडेंट सीखो यहाँ पे आर की वैल्यू। जैसे आर का क्रॉस इंटू करेंगे, उस साइड जाएगा ना, तो हमने लिखा इस side one plus cos theta, इसके नीचे लिख लेंगे टू ए के, तो कितना हो गया, इतना हो गया। देखो आर न्यूमरेटर में आ चुका है, अंश में। अब आपको डिफ्रेंशिएट कर लेना है विद रिस्पेक्ट टू थीटा के। साथ साथ ये रीजन भी समझते रहना है जो अलग से बताते हैं। यही तो क्वेश्चन का तोड़ है भाई, नहीं तो रटोगे और रटा हुआ ज्यादा दिनों लो चलता नहीं है। समझ के अगर आपने पढ़ा है तो ये पूरी बुक आप बगैर देखे बोल सकते हो, बगैर देखे वन बाय वन चैप्टर बोल सकते हो बगैर देखे, अगर आपने समझ के पढ़ा है। नहीं तो झोला टांगे सब घूमते रहते हैं। टॉपर कौन बनता है? टॉपर वही बनेगा जो समझ के पढ़ेगा। ये जानकारी हमने दे दी है, इसीलिए हम आपको यहाँ पे समझाते रहते हैं कि करना क्या है। एक कदम आपको आगे का सोचना है, एक कदम आगे का सोचना है। क्वेश्चन कैसे तोड़ा जाएगा, क्वेश्चन की आंसर शीट कैसे निकाली जाएगी, तो यही हम आपको बता रहे हैं। ठीक है, इसको इक्वेशन डालो फर्स्ट, ये भी फिक्स है। जब आर की वैल्यू आपको निकाल लेना है, आर अंश में रखना है, तुरंत ही इक्वेशन फर्स्ट डालना है, क्योंकि हमें जरूरत पड़ेगी इस आर की। जब हम इसकी वैल्यू निकालेंगे तो इस आर की जरूरत पड़ेगी, समझ गए। इसीलिए इक्वेशन फर्स्ट आपको डालना है। इसके बाद में डिफ्रेंशिएट करना है with respect to theta के। अब, अब ये लाइन क्या बोलती है कि डी अपॉन डी थीटा दोनों साइड आपको रखना है, तो इस साइड भी रख लो और इक्वल के उस साइड भी रख लो। तो टू ए के अपान वन प्लस का कॉस थीटा, ठीक है, यहाँ पर डी आर के अपान डी थीटा हो जाएगा। अब यहाँ पे बताइए कांस्टेंट है टू ए, आगे ले लेंगे। अब आपको पता है ये नीचे वाले का होगा, तो कुछ रिजल्ट आपने याद किए हैं, जैसे वन अपान एक्स का minus one upon x square होता है डिफ्रेंशिएट। कुछ रिजल्ट आपने याद किए हैं Class 12th में, उनका डायरेक्ट यूज करेंगे। तो देख लो यहाँ पे हम लिखेंगे minus one upon one plus का कॉस थीटा का होल स्क्वायर, ठीक है। हमने इसको एक्स ले लिया, माइनस हो गया अपान में स्क्वायर। अब इसका अगेन करेंगे क्योंकि ये तो चेंज है ना, तो अगेन करेंगे वन प्लस कॉस थीटा का differentiate with respect to theta के, वन हो जाएगा जीरो, कॉस सीओ से स्टार्ट है तो माइनस छोड़ेगा। तीन होते हैं सीओ से स्टार्ट जिनका डिफ्रेंशिएट करेंगे माइनस छोड़ते हैं, तो सीओ से स्टार्ट है माइनस छोड़ेगा, और कॉस का होता है साइन। इतना क्लियर हुआ। अब यहाँ पे हम लिखते हैं, अगर हम बात करें D R upon D theta की, तो क्या हमको मिला है, माइनस माइनस प्लस हो गया, ऊपर टू ए साइन थीटा आ गया, ठीक है, देख लो। अब नीचे जो है उसको लिख लो। अब इसके बाद में आपको करना क्या है, देखो जैसे यहाँ पे डी आर नीचे है ऊपर डी थीटा है, फार्मूले की बात कर रहा है, नीचे डी आर है ऊपर डी थीटा है, तो आपको क्या करना है भाई, रेसिप्रोकल कर लेना है, डी थीटा ऊपर लेके जाओ डी आर नीचे, तब ये मैच होगा। बाद में हम इस आर का इंटू कर देंगे, समझ गए। तो देख लो भाई रेसिप्रोकल, डी थीटा ऊपर चला गया, डी आर नीचे आ गया, ठीक है। इतना आपको समझ लेना है फर्स्ट पार्ट में, इसके सारे के सारे पार्ट ऐसे ही हो जाएंगे सॉल्व अगर फर्स्ट पार्ट आपने समझ लिया। आगे के जितने क्वेश्चन हैं सारे के सारे ऐसे ही सॉल्व होंगे, तो इसीलिए फर्स्ट पार्ट डीपली समझ लो, आने वाले जो भी पार्ट हैं या क्वेश्चन हैं ऑटोमेटिक सॉल्व हो जाएंगे। तो हमने क्या किया, डी थीटा ऊपर लेके गए, डी आर नीचे लाए, तो नीचे वाला ऊपर कर दो और ऊपर वाला नीचे कर दो, टू ए साइन थीटा, देख लो भाई। अब इसके बाद में जो फार्मूला था मेरे पास एक बार फिर लिखते हैं, टेन फाइव के इक्वल आर डी थीटा के अपान डी आर, ये तो मैच हो गया, आर का इंटू कर दो, तो आर का हम इंटू करेंगे दोनों साइड, तब ये वैल्यू हमको मिल जाएगी।
तो आर और वन प्लस का cos theta whole power two के अपॉन में टू ए साइन थीटा। अब आर की वैल्यू रखो, इसे इक्वेशन फर्स्ट इसीलिए डाला था कि आपको आर की वैल्यू रख लेना है, तो ठीक है। और इसकी वैल्यू किसके इक्वल है, टेन फाइव के इक्वल है। जब बन जाए, ये पूरा पूरा बन जाए, तुरंत ही टेन फाइव रख दो, तुरंत ही रख दिया। अब वहां पे आर की वैल्यू रख लो, ठीक है। तो क्या है, टू ए के अपान में वन प्लस का कॉस थीटा हमने यहाँ पे रख लिया, आर की वैल्यू इक्वेशन फर्स्ट से। और यहाँ पे क्या चल रहा है, वन प्लस कॉस थीटा की होल पावर टू और अपान में देख लो, अपान में, अपान में two A sine theta. R की वैल्यू रखी ये है, इसको ऐसे लिख लिया, अपान में ऐसे लिख लिया। अब आपको ये जानकारी है कि इस साइड टेन फाइव है, इस साइड क्या है, टेन फाइव है, तो उस साइड आपको क्या बनाना है, टेन बनाना है। मतलब अगर इस साइड टेन है, उस साइड क्या बनाना है, टेन बनाना है, तभी तो टेन से टेन हटेगा भाई, फाइव की वैल्यू निकलेगी। तो देख लो कोशिश जारी है, बनाते हैं, ये कैंसिल हो गया। अब जो बचेगा उसे हम सॉल्व करेंगे। इसको हम रफ करते हैं इस साइड, आप लोग उतना नोट करो, थोड़ा रेविड फायर ले लेते हैं। क्या ले लेते हैं, रेविड फायर। अब देखो यहाँ पे जैसे हमने लिखा टेन फाइव, ठीक है, और इक्वल में जो बचा उसे लिखो, वन प्लस का कॉस थीटा बचा, अपान में साइन थीटा बचा, ठीक है। अब एक कैलकुलेशन आपको ध्यान होगी जो हम बताते रहते हैं Class 12th में, क्लास इलेवेंथ में, क्लास टेंथ में, क्लास नाइन्थ में, बीएससी में, एमएससी में यूज होती रहती है, हर जगह हंड्रेड परसेंट कैलकुलेशन काम करती है। तो यहाँ पे बताते हैं कैलकुलेशन, ये हंड्रेड परसेंट क्या करती है, काम करती है। जैसे अगर हम बात करें one plus cos two theta की, इसको रफ कर दें तब आपके समझ में आएगा। अगर हम इसकी बात करें या फिर एक और ले लेते हैं वन माइनस का कॉस टू थीटा, हमने यहाँ पे क्या ले लिया, वन माइनस का कॉस टू थीटा। अब याद आ गई है कि अगर ये कहीं दिख जाए तो वन को कैंसिल करना पड़ता है, कहीं दिख जाए किसी भी क्वेश्चन में, किसी भी एग्जाम्पल में ये कैलकुलेशन, तो इसमें क्या होता है, वन को कैंसिल करना पड़ता है। कैसे, यहाँ पर आपको कॉस टू थीटा मिला है, अगर प्लस है, अगर यहाँ पे प्लस है तो कॉस टू थीटा का फार्मूला कॉस में लगाना है, तो वन से वन कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ पर हम लगाते हैं कॉस में, तो ये कट गया, देखो अब देखो यहाँ पे माइनस है, तो प्लस में हमने क्या बताया था कि अगर प्लस है तो कॉस टू थीटा का फार्मूला कॉस में लगाना है, जब माइनस अगर दिख जाए तो कॉस टू थीटा का फार्मूला साइन में लगाना है, ये फिक्स है, ये यहाँ पे सेव कर लो दिमाग में। तो हम क्या करेंगे, कॉस टू थीटा का फार्मूला साइन में यूज करेंगे, ये कट गया वन से वन। तो ये आपको क्या करना है, ध्यान रखना है भाई, कैलकुलेशन फिक्स है, चाहे नाइन्थ की बात करें, चाहे टेंथ की बात करें, चाहे कंपटीशन की बात करें, चाहे किसी भी क्लासेस की बात करें, कहीं दिख जाए ये यूज कर लो, ये फिट बैठती है। यहाँ पर वन प्लस दिख रहा है ऊपर, तो प्लस है तो कॉस टू थीटा का फार्मूला कॉस में लगाना है, माइनस है यहाँ पे तो कॉस टू थीटा का फार्मूला साइन में लगाना है, ये ध्यान रखना है। प्लस पे कॉस, माइनस पे साइन, तो यहाँ पे प्लस है तो हम क्या करेंगे, कॉस में ही फार्मूला लगाते हैं, two cos square theta upon two minus one. यहाँ पे थीटा है तो थीटा अपॉन टू आया, क्योंकि यहाँ पर टू थीटा है दिख रहा है, तो एंगल का हाफ होता है, टू थीटा है तो एंगल का हाफ होता है, देख लो टू थीटा का हाफ करेंगे आधा तो थीटा ही मिलेगा भाई। तो यहाँ पर थीटा है तो थीटा का हाफ करो भाई तो थीटा अपॉन टू मिलेगा। चाहे फोर थीटा हो चाहे एट थीटा हो, आपको हाफ करना है एंगल, समझ गए। और ये कट गया। अब आपको पूरी पूरी जानकारी है कि इसका जो एंगल हुआ है थीटा अपॉन टू, अब ये बोलेगा, अब ये कॉस बोलेगा नीचे वाले से, बोलता है ये, कहता है कॉस अगर मेरा एंगल हुआ है हाफ तो तुम भी करो। ये कॉस ने साइन से बोला है, कॉस ने साइन से बोला है अगर मेरा एंगल हाफ हुआ है तो तुम भी करो, ये भी फिक्स है। तो इसका हाफ हुआ तो इसका भी करना पड़ेगा हाफ। फार्मूला देख लो, साइन टू थीटा का लगेगा तो two sine theta upon two into में कॉस थीटा अपॉन टू, ये फार्मूला है। तो यहाँ पे लिख देते हैं साइन टू थीटा के equal two sine theta into में कॉस थीटा, ये फार्मूला आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर भी एंगल का हाफ होता है, टू थीटा है तो थीटा में कन्वर्ट होगा और थीटा है तो थीटा अपॉन टू में कन्वर्ट होगा। एंगल का हाफ करना है चाहे जितना हो एंगल। अब देखो एंगल हो गया सेम, अब थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लेते हैं। तो two cos square theta upon two upon में Two sine theta upon two into में कॉस थीटा अपान टू, इसके इक्वल क्या चल रहा है, टेन फाइव चल रहा है, ये लो। तो यहाँ पर क्या मिला, टू से टू कट गया, एक इससे ये चला गया। कॉस अपान साइन क्या होता है, कॉस अपान साइन कॉट होता है, ठीक है। हमने क्या बोला था, इक्वल के इस साइड टेन है तो इक्वल के उस साइड टेन ही बनाओ। अब यहाँ पे नाइन्टी का यूज होगा, क्वाड्रेंट चतुर्थांश। तो बताओ भाई कौन सा यूज करें, टेन आ जाए तो इसको टेन नाइन्टी माइनस थीटा लिख लेते हैं, क्वाड्रेंट का यूज होगा, ठीक है ना, फर्स्ट क्वाड्रेंट का यूज होगा। इसको हम रफ करते हैं, अब बताते हैं कि फर्स्ट क्वाड्रेंट का आप यूज करो, ये कैलकुलेशन हंड्रेड परसेंट काम करती है, समझ गए। देखो कैसे, अब हम बताते हैं इसके बाद, ये फर्स्ट, ये सेकंड और ये थर्ड और ये फोर्थ, चतुर्थांश बोलते हैं क्वाड्रेंट। तो यहाँ पर पता है आपको कि 90 माइनस थीटा, इसमें यही तो एंगल होता है, इसमें होता है 90 प्लस, क्योंकि ये 90 है तो 90 से आगे जाएंगे तो 90 प्लस हो जाता है। तो फर्स्ट चतुर्थांश आपको यूज करना है। तो देखो भाई कॉट है, हमने लिख दिया टेन, कॉट का टेन लिख दिया, एंगल आपको चेंज करना है ये वाला। तो पाई बाई टू माइनस मेरे पास क्या है, थीटा अपॉन टू है, क्या है, थीटा अपॉन टू, तो यहाँ पे थीटा अपॉन टू लिखना, ठीक है। अब टेन से टेन हटा दो, टेन से टेन हटा दो, कैंसिल नहीं करेंगे, ना ही क्या जाता है, ये अदृश्य हो जाता है, गायब हो जाता है। तो pi by two minus theta upon two, ये वैल्यू निकली है, नोट कर लो भाई, कंप्लीट हो गया। अब बात करेंगे हम नेक्स्ट पार्ट की, इसको हम रफ करते हैं, नोट कर लो इतना जल्दी, रैपिड फायर, इसको क्या करते हैं, रैपिड फायर ले लेते हैं और इसको हटा देते हैं। नेक्स्ट जो पार्ट है ना उसको सॉल्व करवाते हैं। अब उसने ये बोला है कि भाई यही है, केवल माइनस है अंतर, टू ए के अपन आर है और इक्वल में वन माइनस का कॉस थीटा है। जैसा फर्स्ट पार्ट हुआ ना सेम टू सेम ऐसे ही कर लो सॉल्व। देखो कैसे, सबसे पहले द गिवन कर्व लिखना है, द गिवन कर्व, पूरी एक्सरसाइज की अगर बात करें तो कर्व पर ही काम होगा, ये फिक्स है। तो टू ए के अपान आर वन माइनस का कॉस थीटा। अब आर को आपको क्या करना है, अंश में बनाना है, क्या बोलते हैं, न्यूमरेटर बोलते हैं। तो अंश में बनाओ तो आर का क्रॉस इंटू कर दो और वन माइनस कॉस थीटा इस साइड ले आओ, तो वन माइनस का कॉस इतना, ठीक है। अब वही काम करो जो फर्स्ट वाले पार्ट में बताया था, इक्वेशन फर्स्ट बताया था या नहीं, तो डाल लो, जरूरत पड़ेगी इसकी। अब डिफ्रेंशिएट कर लो, जब अंश में आर हो जाए आपको डिफ्रेंशिएट कर देना है विद रिस्पेक्ट टू थीटा के। तो यहाँ पे लिखेंगे differentiating with respect to theta. ये लाइन बोलती है कि दोनों साइड आपको डी अपॉन डी थीटा रखना है, रख दिया, ठीक है। ये हो जाएगा डी आर के अपॉन डी थीटा, इसका बोलो अभी बताया था, कुछ रिजल्ट आपको याद होना चाहिए। वन अपान एक्स का होता है माइनस वन अपान एक्स स्क्वायर लिख दिया। अब इसका अगेन कर लो तो वन का जीरो सी ओ से स्टार्ट है, माइनस छोड़ेगा। क्या निकल के आया देख लो, डी आर के अपॉन डी थीटा के इक्वल ऊपर आया है माइनस का टू ए, माइनस का टू ए और साइन थीटा के अपान में वन माइनस का कॉस थीटा होल पावर कितनी है टू, ठीक है। अब इसके बाद इसका रेसिप्रोकल करो, तो रेसिप्रोकल करेंगे तो डी थीटा ऊपर जाएगा, डी आर नीचे आएगा, नीचे वाला ऊपर कर लो और ऊपर वाला नीचे कर लो, ठीक है। इसके बाद में आर का इंटू कर लो दोनों साइड, क्योंकि ये फार्मूला है आपके पास। आर का इंटू करोगे तभी तो पूरा पूरा ये मैच होगा, तुरंत ही हम टेन फाइव रख देंगे। तो दोनों साइड आपको आर का इंटू करना है, तो R one minus cos theta की होल पावर टू के अपान माइनस का टू ए साइन थीटा, ये माइनस ऊपर कर लो, ये माइनस कहाँ कर लो ऊपर, क्योंकि माइनस की बात करें तो न्यूमरेटर का ही होता है, इतना ध्यान रखना। अब देख लो जैसे ये बन जाए, ये बन गया, जैसे ही ये बन जाए तुरंत ही टेन फाइव रख दो, तो हमने टेन फाइव रख दिया और वहां पे आर की वैल्यू रखो इक्वेशन फर्स्ट से, तो माइनस टू ए के अपान में वन माइनस का कॉस थीटा, और इनटू में ये चल रहा है वन माइनस कॉस थीटा का होल स्क्वायर अपान में आर की वैल्यू रख दी, यहाँ से देख लो टू ए के upon one minus cos theta, और इसको ऐसे लिखो, नीचे वाले को ऐसे लिखो। अब जो वैल्यू रखी है कहाँ से रखी है, अगर रखी है तो लिख दो यहाँ पे वाई इक्वेशन फर्स्ट से हमने वैल्यू रखी है, आर की कहाँ से रखी है, वाई इक्वेशन फर्स्ट से रखी है। अब सॉल्व करेंगे, ये कट गया तो टेन फाइव के इक्वल क्या मिला, ये टू ए से टू ए कट गया, ऊपर मिला है माइनस वन माइनस का cos theta minus one minus cos theta upon में साइन थीटा। अब देखो मिला वन माइनस कॉस, देखो वन माइनस कॉस कहीं दिख जाए कैलकुलेशन तो ये यूज कर लो भाई, वन को कैंसिल कर लो, माइनस है तो साइन में फार्मूला लगेगा, लगाते हैं इसको हम रफ करेंगे और आगे बढ़ते हैं। देखो भाई यहाँ पर आएगा टेन फाइव के इक्वल माइनस है तो साइन में फार्मूला लगेगा, तो one minus formula one minus का two sine square theta upon two, angle का हाफ होगा, अगर थीटा है तो थीटा अपान टू होगा। अब ये बोलेगा, ये कॉस क्या बोलेगा, अगर मेरा एंगल हाफ हुआ है तो तुम भी करो, किससे बोला, इससे नीचे वाले से। कॉस ने बोला है अगर मेरा एंगल हाफ हुआ है, थीटा अपान टू हुआ है तो तुम भी करो, तो साइन भी करेगा। लगा फार्मूला टू साइन थीटा के अपान टू इंटू में कॉस थीटा के अपान टू, ये वन से वन कट गया ना, तो माइनस माइनस प्लस और बाहर क्या है माइनस है two sine square theta upon two upon में two sine theta upon two into में कॉस थीटा अपान टू, ये वन पावर कैंसिल हो जाएगी, टू से टू कैंसिल, क्या मिला साइन अपान कॉस टेन होता है, तो टेन मिल गया ना। हमने आपको बताया अगर इस साइड टेन है तो उस साइड आपको टेन बनाना ही बनाना है <clears throat> तो टेन ये बन गया। अब बात करेंगे हम, हाँ माइनस को हटाना है, अब क्वाड्रेंट यूज कर लो भाई, माइनस कैसे हटेगा। अब बताओ टेन किस किस में माइनस होता है, कौन कौन से क्वाड्रेंट में माइनस होता है, चतुर्थांश की बात कर रहे हैं। अब आपको बताते हैं, इसको रफ करते हैं, किस किस चतुर्थांश में माइनस होता है, क्योंकि ये माइनस हटेगा तभी दोनों साइड टेन को हटा सकते हो। तो देख लो ये फर्स्ट चतुर्थांश है, ये सेकंड है, और ये क्या है थर्ड है, और ये क्या है फोर्थ है। अब बताओ टेन जो माइनस होता है इसमें होता है और इसमें माइनस होता है, सेकंड क्वाड्रेंट में और फोर्थ क्वाड्रेंट में टेन माइनस होता है। आपको कौन सा लेना है, ये वाला लेना कि ये वाला, जो पहले मिल जाए। एक सीढ़ी होती है, जो पहले मिल जाए उसी चतुर्थांश का यूज करेंगे, जो पहले मिल जाए। तो यहाँ से स्टार्ट करेंगे, यहाँ से स्टार्ट करेंगे, कौन सा पहले मिला, तो ये वाला पहले मिला, मतलब यहाँ से स्टार्ट करेंगे, जो पहले मिल जाए क्वाड्रेंट वही यूज करना है। तो ये मिला है, तो इसमें एंगल कौन सा लेना है, 90 वाला नहीं लेना है क्योंकि टेन का टेन ही रहना चाहिए। तो पाई माइनस थीटा यही होता है, 180 डिग्री माइनस थीटा, ठीक है। तो यूज करेंगे तो इसके बाद ही यूज करेंगे। तो टेन फाइव के इक्वल, इसको यहाँ पर ना लिख के यहाँ पे लिखेंगे इसके नीचे, तो ठीक है, tan pi minus, pi minus ये एंगल लिख लो जो है। अगर इसे वापस करना चाहते हैं टेन वन एट्टी डिग्री या टेन पाई माइनस थीटा क्या होता है, माइनस का टेन थीटा होता है, माइनस का टेन थीटा होता है, क्योंकि साइन और कॉसिक प्लस रहते हैं इसमें, अदर सारे माइनस रहते हैं। तो अगर इसे वापस करना चाहोगे तो यही मिल जाएगा, ठीक है। तो हमको वापस नहीं करना है क्योंकि हमको टेन से टेन हटाना है। तो टेन से टेन हट गया तो pi minus theta upon two आ गया, ये निकला है, ठीक है। अब नेक्स्ट पार्ट की बात करेंगे, इसको हम रफ करेंगे। किसकी बात करेंगे, नेक्स्ट पार्ट की बात करेंगे। इसको हटाते हैं, इसको भी हटाते हैं। नेक्स्ट पार्ट, थर्ड पार्ट की है बारी, नहीं करेंगे इसके साथ कोई आ रही है। थर्ड पार्ट में बोला है आर के इक्वल ए और वन माइनस का कॉस थीटा, ये थर्ड पार्ट में ये बोला है और ये आया हुआ है, हम लिख देते हैं मेरठ 2001 में पूछा गया था, 18 में पूछा गया था और पूर्वांचल, पूर्वांचल यूनिवर्सिटी में 2019 में ये पूछा गया था। समझ गए? तो ये आए हुए हैं भाई, जरूर इनको लगाओ। <clears throat> 2001 में मेरठ यूनिवर्सिटी में ये पूछा गया था, 18 में भी पूछा गया था और 2019 में पूर्वांचल यूनिवर्सिटी में ये पूछा गया था। ठीक है, तो इसको तैयार करना ही करना है। तो लिख लो the given curve, the given curve R के इक्वल क्या है, ए और वन माइनस कॉस थीटा। तो यहाँ पर अगर आर की बात करें, ये अंश में मिला है, अंश में क्या है, मिला है, पहले से मिल गया, अंश में मिल गया, तुरंत ही डिफ्रेंशिएट कर दो विद रिस्पेक्ट टू थीटा के, थीटा के सापेक्ष आपको अवकलन करना है, इसको इक्वेशन फर्स्ट डाल लो। तो differentiating with respect to theta, ठीक है, तो डी आर के upon d theta equal A, one का जीरो और सी ओ से स्टार्ट है, माइनस छोड़ेगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। तो डी आर के अपॉन डी थीटा इक्वल क्या मिला, ए साइन थीटा। हमको किसकी वैल्यू चाहिए, इसकी, तो पहले इसकी निकालते हैं। तो डी थीटा ऊपर है, डी आर नीचे है, तो इसका रेसिप्रोकल कर लो, डी थीटा ऊपर चला जाएगा और डी आर नीचे, तो इसका भी कर लो, ए है, क्या है, ए है, ए साइन थीटा। ठीक है, अब क्या करोगे, ये आर चाहिए तो आर का दोनों साइड इंटू कर लो, यहाँ से देखो तो आर डी थीटा के upon D R equal R के अपान में ए साइन थीटा। हमने क्या कर लिया, दोनों साइड are का इंटू कर लिया। क्यों कर लिया, क्योंकि हमको पूरा पूरा ये चाहिए होता है, ये मिल जाता है तुरंत ही, हम टेन फाइव रख देते हैं, तुरंत ही रखो टेन फाइव बन गया। अब इक्वल are है ना, ये आर की वैल्यू रखेंगे तो ए और वन माइनस का कॉस थीटा अपान में ए और इतना, ठीक है। कहाँ से वैल्यू रखी, लिख दो वाई इक्वेशन फर्स्ट से वैल्यू रखी है, जहाँ से रखी है आर की वहाँ पे आपको लिख देना है। ठीक है, अब देखो कैलकुलेशन फिर मिल गई है वन माइनस, ये कहीं आपको दिख जाए तुरंत ही यूज कर लो। तो माइनस है तो कॉस टू थीटा का फार्मूला साइन में लगाना है, अगर प्लस होता तो कॉस टू थीटा का फार्मूला कॉस में लगाते हैं, माइनस है तो साइन में लगाते हैं। लगाओ भाई, one minus one minus two sine square theta upon two, angle का हाफ करना है तो ये बोलेगा, अब ये चुप नहीं रहेगा, ये कॉस बोलता है, क्या बोलता है नीचे वाले से, अगर मेरा एंगल हाफ हुआ है, कॉस ने क्या बोला साइन से, अगर मेरा एंगल हाफ हुआ है तो तुम भी करो, तो ये भी करेगा भाई, फार्मूला देख लो, ये लगेगा two sine theta upon two इंटू में कॉस थीटा अपान टू। अब देखो ये ए से ए कट गया था, दोबारा ना लिखो, ए से ए कट गया था, ठीक है। टेन फाइव के इक्वल देख लो, ये देखो ऊपर मिला प्लस का two sine square theta upon two और नीचे two sine theta upon two into में cos theta upon two. Two से टू चला गया, वन पावर चली गई साइन की, साइन अपान कॉस क्या हुआ, टेन हो गया, ठीक है। इसको हम रफ करेंगे और बताते हैं इसके आगे फाई एंगल निकालना है, क्या निकालना है, फाई एंगल निकालना है। तो देखो भाई यहाँ पे टेन फाई के इक्वल साइन अपान कॉस क्या होता है, टेन होता है, हमने लिखा। अब टेन से टेन हटा लो तो फाई की वैल्यू क्या आ गई, थीटा अपान टू आ गई। ये आंसर आया है। अब बात करेंगे नेक्स्ट पार्ट की, ये तो कंप्लीट हो गया। तो भाई लाइक आइक कर दो वीडियो को सभी स्टूडेंट, लाइक कर दिया करो सभी स्टूडेंट, तभी मजा आता है भाई। गर्दा तो तभी तो उड़ेगा हर एक पार्ट का, हर एक क्वेश्चन का, ठीक है। इसको हटाते हैं, अब बताते हैं नेक्स्ट पार्ट। नेक्स्ट पार्ट की है बारी, नहीं करेंगे उसके साथ कोई यारी। तो यहाँ पे हमने डाल दिया फोर्थ पार्ट। यहाँ पर बताया गया है आर स्क्वायर के इक्वल ए स्क्वायर और cos two theta, R square equal A square cos two theta. चलो भाई आर स्क्वायर के equal A square cos two theta, यहां से निकालेंगे फाई की वैल्यू। तो लिख लो द गिवन कर्व, क्या लिख लो, the given curve R square के इक्वल ए स्क्वायर और कॉस टू थीटा, इसे इक्वेशन फाइव डालो। क्यों डालो, क्योंकि हमको आर मिल चुका है अंश में, न्यूमरेटर में, तुरंत ही इक्वेशन डाल दो भाई, क्योंकि इसका यूज होगा आगे। अब डिफ्रेंशिएट कर दो भाई, जब अंश में आर मिला है तो इसके बाद आपको डिफ्रेंशिएट ही करना है विद रिस्पेक्ट टू थीटा के। कर दो भाई तुरंत। तो differentiating with respect to theta के, इतना क्लियर हुआ। जैसे ही आर न्यूमरेटर में मिल जाए तुरंत ही ये लाइन आपको लिखना है। और ये लाइन क्या बोलती है कि दोनों side d upon d theta आपको रखना है, दोनों साइड। यहां पर इसका हो जाएगा टू आर और आर का अगेन डी आर के upon d theta equal A square ऐसे ही रहेगा, इसका करना है। बताओ भाई, तो आपको पता है ये सी ओ से स्टार्ट है, माइनस छोड़ेगा। जो सी ओ से स्टार्ट होते हैं वो माइनस छोड़ते हैं जब डिफ्रेंशिएट करोगे। तो हमने क्या लिखा, माइनस का टू लिख दिया, क्योंकि टू थीटा का अगेन करोगे टू निकलेगा, और कॉस का आपको लिख देना है साइन, क्योंकि माइनस आगे ही यूज़ कर लिया। अब यहाँ से टू से टू काट दो। अब क्या चाहिए हमको, मतलब नीचे डी आर ऊपर डी थीटा, तो रेसिप्रोकल कर लो, ऊपर डी थीटा नीचे डी आर, ये भी आएगा नीचे आर, क्योंकि नीचे वाला ऊपर, ऊपर वाला नीचे, तो minus one upon A square sine two theta, ठीक है। अब हमें क्या करना है, पहले तो आर का क्रॉस इंटू कर दो, तो डी थीटा के अपॉन डी आर इक्वल में माइनस का आर अपान में ए स्क्वायर और साइन टू थीटा, माइनस का R upon A square sine two theta, ठीक है। यहाँ से हमने आर का क्रॉस इंटू करके लिखा है। अब हमको क्या चाहिए, ये आर चाहिए, D theta upon D R में हमको आर इंटू में चाहिए, नहीं है तो भाई इंटू कर लो दोनों साइड में आर का, तो आर यहाँ पे क्या हो जाएगा, आर स्क्वायर अपान में A square sine two theta, ठीक है। अब पूरा पूरा ये मैच हो गया भाई, तो इसकी वैल्यू क्या है, टेन फाइव है, रखो भाई टेन फाइव, ठीक है। यहाँ पे आर स्क्वायर की वैल्यू रखो ये वाली, A square, A square cos two theta upon में A square sine two theta. तो यहाँ पर आपको लिख देना वाई इक्वेशन फर्स्ट से हमने आर स्क्वायर की वैल्यू रखी है। अब देखो कुछ कैंसिल होगा, ये कट गया। हमने आपको यही बताया कि इक्वल के इस साइड अगर टेन है तो इक्वल के उस साइड टेन बनाओ, तो भाई टेन बनेगा, टेन तो नहीं बना, क्या बना, कॉट बना, बना कॉट, कॉस अपॉन साइन। अब इससे टेन बना लो और माइनस भी है तो नाइन्टी का यूज होगा, क्योंकि ये भी चेंज होगा, कॉट का टेन होगा ना, तो एंगल यूज कर लो डायरेक्ट, पता तो है ही आपको क्वाड्रेंट क्या करोगे लिख के, पता तो है ही कि अगर हम लिखते हैं नाइन्टी प्लस, ये देखो टेन नाइन्टी प्लस, तो आपको पता है टेन का कोट हो जाएगा, जैसे नाइन्टी प्लस करो चाहे नाइन्टी माइनस, रेशियो चेंज हो जाता है, रेशियो चेंज हो जाता है, टेन का कोट, कोट का टेन, तो कोट का हमने टेन बना लिया। अब ये माइनस कैसे मिलेगा, क्योंकि ये सेकंड क्वाड्रेंट में है, द्वितीय चतुर्थांश में ये एंगल, तो साइन और कॉसिक माइनस होते हैं, और साइन और कॉसिक प्लस रहते हैं, उसके अलावा सारे माइनस रहते हैं, तुरंत ही ये माइनस हो जाएगा।
भाई ये एंगल बताता है कि किस क्वाड्रेंट में आपने इसको यूज किया है इसको, ठीक है। तो टेन से टेन हटा दो तो फाइव की वैल्यू आ गई पाई बाई टू प्लस का टू थीटा। नोट कर लो भाई। अब नेक्स्ट पार्ट की ये बारी नहीं करेंगे उसके साथ कोई यारी। कौन सा पार्ट है? फोर्थ पार्ट है, ठीक है। फोर्थ पार्ट तो हो ही चुका है, मतलब फिफ्थ पार्ट है, लास्ट पार्ट है। चलो भाई इसको भी करवाते हैं लास्ट पार्ट को, तो आप लोग नोट कर लो। चलो भाई लास्ट इसका पार्ट है, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन करवाएंगे। इसको पहले रफ करते हैं, इसको हटाते हैं। अब बात करेंगे हम नेक्स्ट पार्ट की। लास्ट पार्ट है क्वेश्चन फर्स्ट का। यहाँ पर देखो आर की पावर यम दे रखा है, आर की पावर यम इक्वल में ए की पावर यम और कॉस यम थीटा ये दे रखा है, ठीक है। और ये आया हुआ है लखनऊ यूनिवर्सिटी में पूछा गया था 2005 में, 2005 में ये पूछा गया था, आर की पावर एम इक्वल ए की power m cos m theta. चलो भाई यहाँ से निकालते हैं फाई की वैल्यू। तो द गिवन कर्व लिख लो, द गिवन कर्व सभी स्टूडेंट लिखो, आर की पावर एम इक्वल में ए की power m cos m theta. इसे इक्वेशन डाल लो क्योंकि आर जो हमको मिला है वो न्यूमरेटर मिला है। जैसे न्यूमरेटर मिला तुरंत इक्वेशन फर्स्ट डालो, तुरंत ही आपको डिफ्रेंशिएट कर लेना है थीटा के विद रिस्पेक्ट टू। तो यहाँ पे लिखेंगे differentiating with respect to theta. तो दोनों साइड आपको डी अपॉन डी थीटा रखना है, इक्वल के इस साइड और इक्वल के उस साइड, ए की पावर एम और कॉस एम थीटा। एम आगे कर लो, वन पावर लेस कर लो, आर का अगेन कर लो, यहाँ पे ए की पावर एम, इसका बताओ माइनस का साइन होगा और एम थीटा का अगेन होगा, तो क्या निकलेगा एम, और सी ओ से स्टार्ट है माइनस छोड़ेगा, ठीक है। अब आपको एम से एम काट लेना है। अब क्या करना है, D R upon D theta की वैल्यू निकाल लेना है।
तो माइनस ए की पावर एम और साइन एम थीटा के अपान क्या आएगा बताओ, अपान में आर की पावर एम माइनस वन। अब हमको क्या चाहिए, डी थीटा ऊपर चाहिए, डी आर नीचे चाहिए। देखो डी थीटा ऊपर डी आर नीचे, रेसिप्रोकल कर लो, व्युत्क्रम कर लो, व्युत्क्रम। तो डी थीटा के अपॉन डी आर इक्वल नीचे वाला ऊपर और ऊपर वाला नीचे, माइनस ए की पावर एम साइन एम थीटा, ठीक है। अब हमको क्या चाहिए, आर का इसमें इंटू भी चाहिए, तो आर का इंटू कर लो दोनों साइड। तो यहाँ पर आर का इंटू होगा ना, तो क्या मिलेगा बताओ, ऊपर जब हमने इंटू किया आर का तो आर की पावर वन प्लस की और माइनस वन कैंसिल हो गई, इतना मिला, और ये माइनस ऊपर दे दो, ठीक है। अब बन गया, ये पूरा पूरा दिख रहा है, इसके इक्वल क्या है, टेन फाइव है, रख दो। तो यहाँ पे हम टेन फाइव रखेंगे और आर की पावर एम यहाँ से रख दो, ए की पावर एम और कॉस एम थीटा अपान में ए की power m sine m theta, ये काट दो। और यहाँ पे बता दो कि इक्वेशन फर्स्ट से हमने आर की पावर एम की वैल्यू रखी है, इक्वेशन फर्स्ट से। अब आपको पूरी पूरी जानकारी है। यहाँ पे देखो कॉस अपान साइन क्या होगा, कॉट। हमको क्या बनाना है, टेन बनाना है, बना हुआ है टेन। तो कॉट से अगर टेन बनाया तो 90 माइनस थीटा, 90 माइनस थीटा से केवल ये मैच होगा, ये नहीं मैच हो पाएगा निगेटिव। तो 90 प्लस एम थीटा कर लो, टेन का हो गया कॉट और यहाँ पे 90 प्लस है तो ये माइनस आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि टेन ही बनाना होता है, टेन इस साइड है तो टेन उस साइड बनाओ, टेन से टेन हटा दो तो फाइव की वैल्यू आएगी पाई बाई टू प्लस का एम थीटा। इसको लिखो भाई। अब नेक्स्ट क्वेश्चन करवाते हैं सॉल्व। क्वेश्चन सेकंड है, इसको रफ करते हैं, फिर क्वेश्चन सेकंड लिखते हैं, फिर बताते हैं कि कैसे उसको सॉल्व करोगे। थोड़ा रैपिड फायर ले लें इसको, तब तक आप लोग वीडियो को लाइक कर दो भाई। थोड़ा रैपिड फायर ले लेते हैं इसको। ये लो रफ हो गया। तो जय महाकाल, जल्दी लग जा सवाल, नहीं तो पेपर में हो जाएगा बवाल। पेपर में नहीं बवाल होगा, वन बाय वन क्वेश्चन का उड़वाएंगे गर्दा, पहले इसको हम रफ करते हैं फिर बताते हैं। क्वेश्चन सेकंड की ये बारी नहीं करेंगे इसके साथ कोई यारी। बोला इफ, ये क्वेश्चन लिख गया, आप देख लो यहाँ पे क्वेश्चन सेकंड बताया गया है if phi be the angle between tangent to a curve and the radius vector draw from the origin. Phi के लिए बोला है ये एंगल है बिटवीन Tangent रेडियस वेक्टर, तो ये तो हम बता चुके हैं बेसिक में डायग्राम में कि थीटा किसके बिटवीन एंगल होता है, फाई किसके बिटवीन एंगल मिलता है और साई किसके बिटवीन एंगल मिलता है। वही यहाँ पे लिखा है जो बेसिक में हमने डायग्राम में आपको बताया था। केवल ये देखो प्रूव करना है इतना इक्वल इतना। और ये गोरखपुर यूनिवर्सिटी में पूछा गया था 2006 में, ठीक है। करवाते हैं इसको सॉल्व। तो आपको पता है पिछली क्लास में साई के इक्वल हमने लिखा था थीटा प्लस फाई, उसी से ये प्रूव हो जाएगा। तो आपको यहाँ पे लिख लेना है we know that, we know that, तो साई के इक्वल थीटा प्लस फाई यही लिखाया था ना। अब यहाँ से हमको फाई की वैल्यू निकाल लेना है, ठीक है। तो इसको इस साइड लाएंगे तो साई माइनस थीटा हो जाएगा, ठीक है। अब क्या चाहिए, टेन चाहिए, तो आपको दोनों साइड टेन ले लेना है। तो दोनों साइड हम क्या करेंगे, टेन ले लेंगे, टेकिंग टेन बोथ साइड, दोनों साइड आपको क्या ले लेना है, टेन, ठीक है। तो इसको हम यहाँ पे बताते हैं, टेन साई फाई है इक्वल में साई है और माइनस का क्या है, थीटा है, ठीक है। अब यहाँ पे लग जाएगा फार्मूला टेन ए माइनस बी का लगेगा, तो टेन साई के इक्वल लिख लो tan A minus tan B upon में वन प्लस का tan A into tan B, ये फार्मूला लग गया। अब आपको टेन साई और टेन थीटा पता हो, जैसे टेन साई की बात करें तो आपको पढ़ने को मिलेगा एक्सरसाइज 11.4 में, 11.4 एक्सरसाइज में टेन साई पढ़ने को मिलेगा D Y upon D X, और टेन थीटा तो आपको पता ही है क्या होता है, वाई अपॉन एक्स। ये तो हम आपको चैप्टर 10 में बता चुके हैं, चैप्टर 10 कंप्लीट करवाया ना, Partial differentiation, पैरामेट्रिक मिलते थे, ये y equal r sine theta, ये पैरामीट्रिक इक्वेशन है, ये बहुत यूज हुए थे चैप्टर 10 में, तो डिवाइड लगा दो, ये तो आ, आपको मिल जाएगा यहाँ से, लेकिन ये जो है आपको यहाँ पे डायरेक्ट याद कर लेना क्योंकि पढ़ने को मिलेगा 11.4 में, तो यहाँ पे डायरेक्ट याद कर लो, ठीक है। अब इसको हम रफ करते हैं, ये तो हमने आपको समझाया है। अब देखो वैल्यू रखेंगे, इसको हम रफ करेंगे। अब देखो टेन फाई के इक्वल टेन साई की वैल्यू रख लो, क्या है डी वाई के अपन डी एक्स है, हमने यहाँ पे रखा, माइनस टेन थीटा की वैल्यू रख लो, वाई के अपान एक्स है, ठीक है, अपान में रखो वन प्लस टेन साई की value d y upon d x, तो यहाँ पे हमने रखे, और इनटू में टेन थीटा की वैल्यू रख लो वाई के अपान एक्स। अब आपको एलसीएम लेना है, तो टेन साई इक्वल, तो यहाँ पे एलसीएम मिल नहीं पाएगा, इस इतना स्पेस नहीं है, यहीं पे बताते हैं। देखो भाई अगर हम टेन फाई की बात करें, एलसीएम मिलेगा एक्स, ठीक है, इसका इसमें इंटू कर दो, तो एक्स डी वाई के अपॉन डी एक्स और माइनस वाई, नीचे ले लो एलसीएम एक्स, यहाँ पे देखो इसका इसमें इंटू करेंगे एक्स प्लस का वाई डी वाई के अपॉन डी एक्स। इतना क्लियर हुआ भाई, इस लाइन के ऊपर एलसीएम ले लिया, इस लाइन के नीचे एलसीएम ले लिया, एक्स मिला, ये कट गया। अब जो बचा उसे लिख लो, आंसर शीट आ जाएगी। तो देखो भाई उसके इक्वल यहाँ से लिखना है टेन फाइव के इक्वल, तो एक्स डी वाई के अपॉन डी एक्स माइनस का वाई के अपॉन में एक्स प्लस का वाई डी वाई के अपॉन डी एक्स, ये आंसर शीट आ गई। मैच कर लो जल्दी, तो ये मैच हुआ, ये मैच हुआ, सब मैच हो गया। आप लोग नोट करो, अगले क्वेश्चन की है बारी और नहीं करेंगे उसके साथ कोई यारी, तो आप लोग नोट कर लो। अभी ये हमने रफ नहीं किया है, चलो अब रफ करते हैं। अब क्वेश्चन की है बारी नेक्स्ट, सभी स्टूडेंट लिखो भाई। क्वेश्चन थर्ड, यहाँ पे बताया गया है find the angle, find the angle of intersection, intersection of the following curve. सभी स्टूडेंट लिखो, following curves. First part यहाँ पे बोला है r equal a cos theta और टू आर के इक्वल क्या है, ए है, ए, ठीक है। आर के इक्वल ए कॉस थीटा है, टू आर इक्वल ए। यहाँ पे हमको एंगल फाइंड करना है, क्या, find the angle of intersection. तो आपको पता है इसका मीन्स क्या है, अल्फा। ये बेसिक में हमने आपको पढ़ाया था, अल्फा को बोलते हैं एंगल ऑफ इंटरसेक्शन। तो अल्फा के लिए कंडीशन ये हमने आपको बताया था कि फाइव वन फिर फाइव टू, ये सब बता चुके हैं बेसिक में। और कंडीशन इसके लिए आपको बताया, इसमें फाइव वन ग्रेटर होता फाइव टू से, इसमें फाइव टू ग्रेटर होता फाइव वन से, ये सब बेसिक में बता चुके हैं। तो इन्हीं दो में से एक कंडीशन यहाँ पे यूज होगी। तो फाइव वन फाइव टू आपको निकालना है, तो इसी का यूज करना है। ये जो फार्मूला है ना टेन फाइव के इक्वल, मतलब फर्स्ट कर्व से आपको ये फार्मूला लगेगा तो फाइव वन निकलेगा और सेकंड कर्व से आपको फाइव टू मिल जाएगा, फार्मूला वही लगेगा, ठीक है। टू आर के इक्वल ए है, तो यहाँ पे टू आर के इक्वल ए है, कहीं ना कहीं मिसप्रिंट है फर्स्ट पार्ट में भाई, क्योंकि थीटा के विद रिस्पेक्ट टू करेंगे तो वो तो जीरो ही मिलेगा। तो देख लेते हैं, आप लोग क्या करो, इतना नोट करो, हम देख लेते हैं एक बार कि ये जो है दूसरी बुक में इतना ही दिया गया है, सेकंड बुक देख लेते हैं आप, तब तक नोट कर लो, ये जो है नोट करो, सेकंड बुक ले आए हैं और यहाँ पे हम चेक कर लेते हैं कि फर्स्ट इसका जो पार्ट है मिसप्रिंट तो नहीं है, पता लगा मेहनत भी करें और नतीजा जीरो मिले, नतीजा क्या मिले, जीरो मिले। तो मेरे प्यारे बच्चों यहाँ पे सही लिखा है, कोई गड़बड़ी नहीं है। तो करवाते हैं सॉल्व, कोई गड़बड़ी नहीं है। द गिवन कर्व लिख लो, क्या लिख लो, द गिवन कर्व आर के इक्वल ए कॉस थीटा, इसे वन डाल दो, और टू आर के इक्वल ए इसे सेकंड डाल दो। तो फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट आर के इक्वल ए कॉस थीटा, ठीक है, आर आपको पता है न्यूमरेटर में है, तो तुरंत ही आपको डिफ्रेंशिएट कर लेना है क्योंकि हमको ये चाहिए। तो डिफ्रेंशिएट करो भाई तब मिलेगा, किसके विद रिस्पेक्ट टू करोगे, थीटा के। तो differentiating with respect to theta के, तो दोनों साइड आपको डी अपॉन डी थीटा रख लेना है, तो ए कॉस थीटा, तो यहाँ पे क्या आएगा डी आर के अपॉन डी थीटा, तो ए और माइनस का साइन थीटा, तो माइनस आए कर लो, तो यहाँ पे डी थीटा नीचे है और डी आर ऊपर है, यहाँ पे डी थीटा ऊपर है डी आर नीचे है, तो रेसिप्रोकल कर लो, तो डी थीटा ऊपर पहुँच जाएगा, डी आर नीचे आ जाएगा, और इसका भी हो जाएगा minus one upon A sine theta. ठीक है, इसे नीचे लिख लिया, रेसिप्रोकल किया ना व्युत्क्रम। अब क्या चाहिए, आर चाहिए ना, आर का इंटू है, तो आर डी थीटा के अपॉन डी आर, आर का इंटू कर लो, माइनस आर के अपॉन ए साइन थीटा। अब आर की वैल्यू रख लो, आर की वैल्यू रख लो, तो आर मेरे पास है ए कॉस थीटा, मतलब अभी इक्वेशन फर्स्ट में आप काम कर रहे हो इक्वेशन फर्स्ट का, तो इक्वेशन फर्स्ट से ही आर की वैल्यू रखना है, इक्वेशन सेकंड से नहीं रखना है। और यहाँ पर आपको लिख देना है, क्योंकि जब ये पूरा पूरा मिल गया ना तो क्या होता है, टेन फाइव होता है, तो फाइव वन कर लो, फर्स्ट कर्व से टेन फाइव वन आपको करना है, सेकंड कर्व से टेन फाइव टू, समझ गए। तो आर की वैल्यू रख लो ए कॉस थीटा अपान में ए साइन थीटा, आर की वैल्यू यहाँ से रखी है A cos theta upon A sine theta, इससे ये कट गया, और यहाँ पे बता दो वाई इक्वेशन फर्स्ट से हमने वैल्यू रखी है, तो यहाँ पे टेन है, यहाँ पे टेन है, तो उस साइड आपको टेन बनाना है, इक्वल के साइड टेन है तो इक्वल के उस साइड भी आपको टेन बनाना है। तो देखो क्या बना, तो कॉस अपान साइन कॉट बना। अब कॉट का टेन करना है, तो ये तय है कि 90 तो आएगा, माइनस है तो 90 प्लस थीटा यूज करना है, तो टेन फाइव वन इक्वल तो टेन नाइन्टी प्लस कर लेते हैं, क्योंकि टेन नाइन्टी प्लस थीटा होता है माइनस का कॉट थीटा। अगर ये माइनस ना होता तो यहाँ पे हम माइनस ले लेते हैं, केवल और केवल रेशियो अगर चेंज करना होता तो यहाँ पे माइनस ले लेते हैं, समझ गए, pi by two minus theta. लेकिन अगर रेशियो के साथ साथ ये माइनस भी लाना है तो ये प्लस का एंगल यूज करना है। अब टेन से टेन हटा दो तो फाइव बाई टू प्लस का थीटा आ गया। अब इक्वेशन सेकंड ले लो, क्या ले लो, इक्वेशन सेकंड। तो इक्वेशन सेकंड तो क्या है मेरे पास, टू आर के इक्वल ए है, थीटा के विद रिस्पेक्ट टू डिफ्रेंशिएट कर दो, क्योंकि फाइव टू यहाँ से मिल जाएगा। फिर देखेंगे फाइव वन और फाइव टू में कौन बड़ा है, उसी के हिसाब से हमको अल्फा निकालना है। चलो इतना नोट करो। अब इसको रफ करते हैं, इसको क्या करते हैं, रफ करते हैं, इसके आगे करवाते हैं सॉल्व। तो differentiate, differentiating with respect to theta के, तो हमने आपको बताया आर की वैल्यू निकाल लो, तो ए अपान टू कर लो, आर आपको चाहिए है बस। डी आर के अपान डी थीटा इक्वल में क्या आएगा बताओ, मतलब कांस्टेंट का जीरो ही होगा ना, ठीक है। अब क्या करो, रेसिप्रोकल कर लो, तो d theta upon d r, d r ऊपर डी थीटा नीचे, तो वन अपान जीरो। अब हमको क्या चाहिए, मतलब आर का इंटू और चाहिए, तो इसमें करेंगे दोनों साइड आर का इंटू, तो आर डी थीटा के अपान डी आर, आर का इंटू कर लो, तो आपको पता है आर और इसे क्या लिख दो, इनफाइनाइट वन अपान जीरो। तो इनफाइनाइट का अगर इंटू कर रहे हो तो इनफाइनाइट ही रहेगा, चाहे आप ऐसे सीख लो भाई, इंटू कर लो तो आर अपान जीरो, ऊपर कुछ भी हो अगर नीचे जीरो है तो इनफाइनाइट ही आपको लिखना है। और ये क्या बन गया, टेन बन गया ना। अब ये इसको फाइव टू कर लो, क्योंकि इक्वेशन सेकंड है, सेकंड कर्व है तो फाइव टू आएगा। अब बोलो भाई टेन की टेबल में बोलो कितने की वैल्यू होती है, टेन नाइन्टी की वैल्यू होती है, तो फाइव टू की वैल्यू हमको पता चल गई। इसको रफ करते हैं, नोट करते रहो, हमको वैल्यू पता चल गई फाइव टू की, टेन से टेन हटा दो तो फाइव टू के इक्वल क्या मिल गया, पाई बाई टू मिल गया ना। अब आपको देखना है इसमें इसमें कौन ग्रेटर है, तो ये ग्रेटर है, ये बड़ा है, ये छोटा है, क्योंकि इसमें प्लस हो रहा है, नाइन्टी में कुछ प्लस हो रहा है और ये केवल नाइन्टी है, तो ये ग्रेटर है और ये लेस है। तो यहाँ पे क्या करना है, इफ ये वाली कंडीशन लेना है, फाइव वन ग्रेटर है, फाइव टू लेस है, if phi one greater than phi two then alpha phi one में फाइव टू को माइनस करना है, समझ गए? ओके भाई, इसको हम रफ करते हैं। अल्फा के equal phi one pi by two plus theta है और ये phi two pi by two ये कट गया। अब थीटा मिला है, इसको रफ कर दें, ये क्या मिला है, थीटा मिला है, थीटा। अब थीटा की वैल्यू आपको निकालना है, थीटा की वैल्यू क्या करना है, निकालना है। ये दो एक कर्व है ना, इनको सॉल्व करना है। तो कैसे देखो, from equation first and second, first and second R के इक्वल दोनों हैं, ये भी है ये भी कर लो, इक्वल कर लो, तुरंत पता चल जाएगा। तो आर के इक्वल ए कॉस थीटा है और ये आर के इक्वल ए अपॉन टू है, ठीक है। ऐसे थीटा निकालो।
ठीक है, अगर यहाँ पे थीटा बच रहा है तो थीटा ऐसे ही निकाला जाता है, इन्हीं दो कर्व को सॉल्व करना है। ठीक है, तो ए से ए कट गया, तो कॉस थीटा के इक्वल क्या आ गया, वन अपॉइंट टू। इस साइड कॉस है, उस साइड भी आपको कॉस करना है क्योंकि कॉस से कॉस हटाना है। अब बताओ कॉस कितने की वैल्यू होती है, one upon two, sixty degree की होती है। तो ठीक है, cos theta equal cos pi by three रख दो, कॉस सिक्सटी डिग्री की वन अपॉइंट टू होती है, तो थीटा यहाँ से हमको पता चल गया पाई बाई थ्री, पता चल गया। अब थीटा की वैल्यू रख दो, अल्फा की वैल्यू कितनी आ गई, pi by three. Angle of intersection निकल आया अल्फा। अगर आंसर शीट मैच करवाते हो तो यही निकलेगी भाई। फर्स्ट अगर पार्ट की बात करेंगे है पाई बाई थ्री निकली। चलो भाई सेकंड की बात करेंगे हम, ये तो हो गया कंप्लीट, नोट करो भाई इसे। अब इसी का सेकंड जो पार्ट है उसको बताते हैं। सेकंड पार्ट की है बारी और नहीं करेंगे उसके साथ कोई यारी। तो यहाँ पर हम सेकंड पार्ट लिखते हैं। सेकंड पार्ट में बोला गया है कि आर के इक्वल, हमने लिखा आर के इक्वल सिक्स कॉस थीटा, ठीक है। फिर क्या है, आर के इक्वल टू और वन प्लस का कॉस थीटा। दो कर्व हैं, पहला है आर के equal six cos theta, second जो है आर के इक्वल टू और वन प्लस कॉस थीटा। ऐसे ही सॉल्व करो जैसे फर्स्ट पार्ट को सॉल्व किया ना वैसे ही लिख लो। द गिवन कर्व लिख लो, द गिवन कर्व सभी स्टूडेंट लिख लो। आर के इक्वल सिक्स कॉस थीटा है, इसे डाल लो फर्स्ट, आर के इक्वल टू और वन प्लस का कॉस थीटा, इसे डाल लो सेकंड। फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट से आपको वैल्यू निकालना है, फाइव वन की निकालना, फाइव वन की कैसे निकलेगी, डिफ्रेंशिएट कर दो, क्योंकि कॉस हमें मिला है अंश में, न्यूमरेटर मिला है, तुरंत ही आपको डिफ्रेंशिएट करना है विद रिस्पेक्ट टू थीटा के। तो डी आर के अपॉन डी थीटा इक्वल में इतना मिलेगा, ठीक है। अब रेसिप्रोकल कर लो, थीटा डी थीटा ऊपर डी आर नीचे, तो minus one upon six sine theta. अब दोनों साइड क्या कर दो, आर का इंटू कर दो, तो आर डी थीटा के अपॉन डी आर के इक्वल माइनस का आर के अपॉन में सिक्स साइन थीटा। अब आर की वैल्यू रख लो और इसकी वैल्यू रख लो, ये किसके इक्वल है, टेन फाइव के, लेकिन फाइव वन आपको लेना है, tan five one equal R ये रहा। इक्वेशन फर्स्ट से काम कर रहे हो ना, तो पहला ही कर्व रखना है।
सिक्स कॉस थीटा, ठीक है, अपॉन में सिक्स साइन थीटा, सिक्स से सिक्स काट दो। अब टेन बनाओ, इक्वल के इस साइड क्या है टेन है, इक्वल के उस साइड टेन बनाओ, तो माइनस का कॉट बना है। अब यहाँ पे दो चीज़ें चेंज करना है, मतलब कॉट का टेन भी करना है और ये माइनस भी लाना है, तो नाइन्टी प्लस लेना है, क्या लेना है नाइन्टी प्लस थीटा लेना है, टेन फाइव वन, तो टेन से टेन चला गया, फाइव वन के इक्वल क्या आ गया pi by two plus theta आ गया ना। अब इक्वेशन सेकेंड से आपको फाइव टू की वैल्यू निकालना है, ठीक है, फ्रॉम इक्वेशन सेकेंड, तो आर के इक्वल टू और वन प्लस का कॉस थीटा, डिफ्रेंशिएट कर लो विद रिस्पेक्ट टू थीटा के, डिफ्रेंशिएट कर लो, ठीक है, विद रिस्पेक्ट टू थीटा के कर लो, तो ये टू यहाँ से क्या मिलेगा जीरो और माइनस, माइनस आए कर लो, वन का जीरो हो गया ना लिखो, कॉस का माइनस हो गया ना, माइनस का टू साइन थीटा, तो रेसिप्रोकल कर लो। चलो इसके आगे बताते हैं, इसको हम रफ करते हैं, इसके आगे बताते हैं कैसे सॉल्व करोगे। तो रेसिप्रोकल कर लो, डी थीटा ऊपर पहुंचा दो, डी आर नीचे, तो minus one upon two sine theta हो जाएगा, ठीक है। अब आर का इंटू कर लो दोनों साइड, तो माइनस का आर के अपान में टू साइन थीटा। अब इसके बाद आपको पता है हमें वैल्यू रखना है, क्योंकि इसके इक्वल क्या है टेन फाइव है, तो यहाँ पे क्या करेंगे टेन तो लेंगे लेकिन फाइव टू कर लेंगे, क्योंकि सेकंड कर्व के लिए फाइव टू और फर्स्ट कर्व के लिए फाइव वन। तो आर की वैल्यू रख लो, क्या थी सेकंड इक्वेशन से, तो टू वन प्लस का कॉस थीटा अपान में टू साइन थीटा। अब वैल्यू रखिए तो यहाँ पे लिखना पड़ेगा y equation second, by equation second से ये टू से टू कट गया, फिर मिल गया। अब देखो वन प्लस, ये कैलकुलेशन हंड्रेड परसेंट काम करती है, देखो फिर मिला, तो देखो प्लस है तो कॉस टू थीटा का फार्मूला कॉस में लगाना है, प्लस है तो cos two theta formula cos में लगाना है, तो two cos square theta upon two minus one. अब ये बोलेगा, ये कॉस बोलेगा अगर मेरा एंगल हाफ हुआ है तो तुम भी करो। ये कॉस किससे बोलेगा, साइन से। कॉस ने बोला साइन से, अगर मेरा एंगल हाफ हुआ है तो तुम भी करो, तो ये भी एंगल हाफ करेगा, फार्मूला लगा लो, ये वाला लगेगा ये साइन टू थीटा वाला, तो two sine theta upon two into में कॉस थीटा अपॉन टू, ठीक है। ये प्लस वन माइनस वन कट गया, थोड़ा सॉल्व करेंगे, यहाँ से हमको फाइव टू की वैल्यू निकालना है, ठीक है। नोट करो इतना, सभी स्टूडेंट करो नोट। तो देख लो टेन फाइव टू के इक्वल, तो चाहो तो टू से टू काट लो भाई, क्योंकि वन से वन कट चुका है ना, और एक काट दो ये, तो क्या मिला बताओ, कॉस अपन साइन कॉट मिला, तो माइनस का कॉट थीटा अपॉन टू। अब आपको बताना है, यहाँ पर भी दो चीज़ें चेंज करना है, एक तो कॉट का टेन बनाना है और माइनस भी चेंज करना है। ठीक है, काम तो हो ही जाएगा। नोट करो इतना, कौन सा पार्ट है ये, सेकंड पार्ट है। सेकंड पार्ट, सेकंड पार्ट में तो two cos square theta upon two minus one. ठीक है, बनाते हैं इसको। तो टेन फाइव टू के इक्वल, ये बनेगा tan ninety plus theta upon two. Tan ninety plus theta क्या होता है, माइनस का कॉट होता है। ठीक है, तो फाइव टू की वैल्यू निकाल लो, तो फाइव टू की निकालेंगे पाई बाई टू प्लस का थीटा अपॉन टू। अब देखो ये फाइव वन है, ये फाइव टू, कौन ग्रेटर है इसमें, तो यहाँ पर थीटा अपॉन टू प्लस हो रहा है, ये तो सेम है, यहाँ पे थीटा अपॉन टू प्लस हो रहा है, यहाँ पे थीटा, तो ये ग्रेटर है, ये ग्रेटर है और ये क्या है, लेस है। पाई बाई टू में यहाँ पे आधा प्लस हो रहा है, इसमें पूरा हो रहा है, तो फाइव वन ग्रेटर है। तो यहाँ पे क्या लिखना है, इफ फाइव वन ग्रेटर है फाइव टू से, देन अल्फा की वैल्यू फाइव वन में फाइव टू को माइनस करना है, तो फाइव वन की वैल्यू ये रही, ठीक है, और फाइव टू की रख लो, फाइव टू ऊपर है, पाई बाई टू प्लस का थीटा के अपॉन टू, फाइव वन की वैल्यू और फाइव टू की वैल्यू रखी, तो ये कट गया, ये कट गया, पाई बाई टू प्लस का पाई बाई टू माइनस का। अब क्या मिला देखो, मतलब theta minus theta minus theta upon two मिला, सॉल्व करेंगे थीटा अपॉन टू। अब थीटा की वैल्यू निकालो, निकालो भाई, दो कर्व है ना, वहीं से आपको निकालना है, ये अल्फा है, तो इक्वल कर दो फिर हम इक्वेशन फर्स्ट एंड सेकंड को, क्योंकि आर के इक्वल है ना, तो थीटा की वैल्यू निकाल लो, वहाँ पे रख दो। ठीक है, इसको हम रफ करते हैं।
और आगे इसको बताते हैं। तो पहले हम थीटा की वैल्यू निकालते हैं। From equation first and second को इक्वल कर दो, तो यही तो from equation first and second थे, तो दोनों आर के इक्वल हैं, तो इक्वल कर दो थीटा के इक्वल ये, तो सिक्स कॉस थीटा के इक्वल टू वन प्लस का कॉस थीटा, ठीक है, टू थ्री जा सिक्स, ठीक है, two three cos theta equal one plus का कॉस थीटा, कॉस को इस साइड लाएंगे माइनस कर दो तो इक्वल वन, तो कॉस थीटा के इक्वल वन अपॉन टू, तो कॉस थीटा इक्वल कॉस कितने की वैल्यू होती है बताओ भाई, कॉस कितने की वैल्यू होती है सिक्सटी डिग्री की, तो पाई बाय थ्री आपको लिखना है। थीटा इक्वल क्या मिल गया, कॉस से कॉस हट गया ना, ठीक है, थीटा वहाँ पे रख दो। इसको हम रफ करते हैं, इसको क्या करते हैं रफ करते हैं। अब आपको यहाँ पे लिखना है इसलिए अल्फ़ा इक्वल क्या है, इसलिए अल्फ़ा के इक्वल है थीटा अपॉन टू, तो रख दो भाई यहाँ पे ये थीटा, तो कितना मिलेगा वन अपॉन टू पहले से है, तो पाई बाई कितना मिल गया सिक्स, पाई बाई सिक्स मिल गया, ठीक है। आंसर शीट मैच करवाते हैं, हाँ ठीक है, सेकंड पार्ट की पाई बाई सिक्स है, आ गई आंसर शीट। अब थर्ड पार्ट की है बारी, नहीं करेंगे उसके साथ कोई यारी, नोट कर लो, सारे के सारे पार्ट ऐसे ही सॉल्व होंगे, इसके जितने पार्ट हैं ऐसे ही सॉल्व हो जाएंगे। थर्ड पार्ट देख लो, यहाँ पे लिखते हैं, बताया गया है आर के equal A cos theta, R के इक्वल ए कॉस थीटा है और आर के इक्वल ए वन माइनस का कॉस थीटा, ये है आर के equal A cos theta, R के equal A one minus cos theta, same है अभी जो सेकंड पार्ट हुआ वैसे ही है। लिख लो the given curve, the given curve, सभी स्टूडेंट लिखो, इक्वेशन फर्स्ट डाल लो, ठीक है, इक्वेशन सेकंड डाल लो, फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट ले लो, ठीक है, फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट आर के equal A cos theta, differentiate कर लो थीटा के विद रिस्पेक्ट टू, क्योंकि आर हमको न्यूमरेटर मिल गया, तो इतना मिल गया। अब इसको रेसिप्रोकल कर लो, डी थीटा ऊपर और डी आर नीचे, तो minus one upon A sine theta. अब आर का इंटू कर लो दोनों साइड डी आर, ठीक है, आर अप के अपान इतना। अब आर की वैल्यू रख लो, तो आर डी थीटा के अपान डी आर, तो आपको क्या करना है, आर की वैल्यू रखना है। तो इक्वेशन फर्स्ट से A cos theta, A cos theta upon में देख लो, ये तो हमने आर की वैल्यू यहाँ से रखी है, ठीक है, अपान में ए साइन थीटा, ये काट दो, तो ये क्या बन गया, इसके इक्वल क्या है, टेन फाइव है ना, तो टेन फाइव वन कर लो, इक्वल में कॉट हो गया। इतना क्लियर हुआ। अब दो चीज़ें चेंज करना है, मतलब कॉट का टेन बनाना है और ये माइनस भी आना चाहिए, तो 90 प्लस आपको लेना है, एंगल क्या लेना, 90 प्लस, तो टेन बना लो और 90 प्लस कर लो, समझ गए, टेन का कॉट हो जाएगा और 90 प्लस थीटा क्या दे देगा, ये माइनस दे देगा, ठीक है। तो फाइव वन आ गया है nine pi by two plus theta, ठीक है। अब इक्वेशन सेकंड, मतलब कर्व सेकंड ले लो, फाइव टू निकालेंगे, तो यहाँ पे लिखेंगे फ्रॉम इक्वेशन सेकंड, तो आर के इक्वल क्या है, ए और वन माइनस का कॉस थीटा, कर दो differentiate with respect to theta के, तो क्या मिलेगा, ए साइन थीटा मिलेगा, क्योंकि वन का जीरो हो गया, सी ओ से स्टार्ट है, माइनस छोड़ेगा तो माइनस माइनस प्लस हो गया, साइन लिख दो। अब इसका रेसिप्रोकल बताओ, डी थीटा ऊपर डी आर नीचे, तो one upon A sine theta. अब आर का इंटू कर दो, आर का क्या कर दो इंटू, इसको रफ करते हैं, आर का दोनों साइड आपको इंटू करना है, तो आर डी थीटा के upon D R equal R के अपान में ए साइन थीटा। अब आर की वैल्यू यहाँ से रखना है क्योंकि सेकंड कर्व हम सॉल्व कर रहे हैं, और ये क्या बन गया, टेन बन गया, सेकंड कर्व है तो फाइव टू लिख लो, आर की वैल्यू ए और वन माइनस का कॉस थीटा के अपान में ए साइन थीटा, ये कैंसिल हो गया, तो टेन फाइव टू के इक्वल, अब फिर मिल गया माइनस, ये वाला हंड्रेड परसेंट कैलकुलेशन काम करती है, माइनस है तो कॉस टू थीटा का फार्मूला साइन में लगाना है, तो वन माइनस का two sine square theta upon two, upon में अब ये बोलेगा, ये कॉस बोलेगा, अगर मेरा एंगल हाफ हुआ है तो तुम भी करो, मतलब इस कॉस ने किससे बोला, साइन से बोला है, अगर मेरा एंगल हाफ हुआ है तो तुम भी करो, तो ये भी एंगल हाफ करेगा, तो करो भाई नीचे वाला भी एंगल हाफ, क्योंकि ये कॉस बोलेगा, मतलब बोलता है कॉस, तो वन से वन गया, टेन फाइव टू के इक्वल माइनस माइनस क्या हुआ, plus two sine square theta upon two में अपान में two sine theta upon two cos theta upon two, cancel कर लो ये, तो हमको मिल गया, बताओ भाई क्या मिला, साइन अपान कॉस टेन हो गया, साइन अपान कॉस हो गया टेन। अब फाइव टू निकाल लो क्योंकि टेन से टेन हटा दो, इसको रफ करते हैं। अब आपको निकालना है फाइव टू, टेन से टेन चला गया तो फाइव टू के इक्वल आपको लिखना है, क्या है, थीटा अपान टू है। अब बताओ कौन ग्रेटर है इसमें, फाइव वन ग्रेटर है कि फाइव टू ग्रेटर है, तो ये ग्रेटर है क्योंकि इसमें थीटा है, पूरा एंगल है, और इसमें आधा है, और थीटा में पाई बाई टू भी प्लस हो रहा है, तो ये ग्रेटर है। तो क्या लिखना, इफ फाइव वन ग्रेटर है फाइव टू से, ये वाली यूज होगी कंडीशन, देन अल्फा के इक्वल फाइव वन में फाइव टू घटाना है, तो अल्फा इक्वल फाइव वन की वैल्यू ये रही, ये है, और फाइव टू की वैल्यू थीटा अपॉन टू। ठीक है, अब आगे बताते हैं कैसे सॉल्व करोगे, आप लोग नोट करते रहो, बाकी हम पे छोड़ दो, बाकी तो हम पे छोड़ दो। तो पाई बाई टू इसे सॉल्व करेंगे, theta minus theta upon two, बताओ भाई पाई बाई टू ये क्या मिला, थीटा अपान टू मिला, वन में हाफ गया तो हाफ बचेगा। अब थीटा की वैल्यू निकालेंगे इससे, तो इक्वल कर दो from equation first and second, from equation first and second equal कर दो, तो क्या है, ए कॉस थीटा है इक्वल में A one minus cos theta, मतलब आर के इक्वल ये भी है, आर के इक्वल ये भी इक्वल कर दो। ठीक है, तो यहाँ से इसको इस तरफ लाएंगे, इतना मिल गया इक्वल वन। निकाल लो भाई कॉस थीटा की वैल्यू, इसको रफ करते हैं, इसको क्या करते हैं, रफ करते हैं। तो कॉस थीटा की वैल्यू आ गई वन अपॉन टू। अब यहाँ से आपको बताना कॉस की टेबल में, क्योंकि यहाँ पे कॉस है तो इक्वल में आपको कॉस ही लाना है। तो कॉस की टेबल में बताओ ये कितनी वैल्यू होती है, सिक्सटी डिग्री की होती है। ठीक है, तो पाई बाई थ्री हमको मिल गया। अब रख दो pi by two plus one upon two theta इसमें रखो, तो जैसे रखोगे तो पाई बाई थ्री, ठीक है, तो पाई बाई टू प्लस का पाई बाई सिक्स, एलसीएम ले लो, टू थ्री जा सिक्स प्लस का पाई, तो कितना मिल गया फोर पाई अपॉन सिक्स, ये अल्फा निकल रहा है।
बताओ भाई, अ, टू से काट लो, इसको रफ करते हैं, इसको क्या करते हैं, रफ करते हैं भाई। तो अल्फा के इक्वल टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स, टू से काट लो, टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स। आंसर शीट मैच करवाएं भाई, आंसर शीट इसकी मैच करवाते हैं। कौन सा पार्ट है, तीसरे का थर्ड पार्ट है, तीसरे का थर्ड पार्ट है टू पाई अपॉन थ्री, ठीक है। आंसर शीट तो करेक्ट निकली है, नोट कर लो। अब नेक्स्ट पार्ट करवाते हैं सॉल्व, फोर्थ पार्ट है, कौन सा पार्ट है, फोर्थ पार्ट है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, फोर्थ पार्ट डालते हैं, ठीक है। तो लिख लो भाई फोर्थ, फोर्थ पार्ट, फिर आगे बताते हैं सॉल्व कैसे करोगे। तो आर स्क्वायर के इक्वल क्या है, सिक्सटीन साइन टू थीटा, और आर स्क्वायर के इक्वल क्या है, साइन फोर थीटा, ठीक है। नहीं साइन टू थीटा ही है और इक्वल में है फोर, मतलब R square equal sixteen sine two theta है और R square into sine two theta equal four, ठीक है। करो भाई सॉल्व, द गिवन कर्व लिख लो, द गिवन कर्व लिख लो, द गिवन कर्व। तो आर के square equal sixteen sine two theta, ठीक है, इसे डाल लो first, R square equal R square into में है साइन टू थीटा इक्वल फोर, इसे डाल लो सेकंड। अब भाई वैसे ही सॉल्व करो जैसे कर रहे हो, फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट ले लो, आर स्क्वायर के equal sixteen sine two theta, differentiate कर लो विद रिस्पेक्ट टू थीटा के, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा thirty two cos two theta, क्योंकि साइन का हो गया कॉस, ठीक है। अब टू थीटा का अगेन करोगे तो टू निकलेगा, सोलह दूनी बत्तीस हो जाएंगे, दो काट लो सोलह ही आएगा। रेसिप्रोकल कर लो, ऊपर वाला नीचे और नीचे वाला नीचे वाला ऊपर, ऊपर वाला नीचे, ठीक है। One upon sixteen cos two theta, R का क्रॉस इंटू कर दो, तो यहाँ पे देख लो, तो डी थीटा के अपॉन डी आर इक्वल में आर के अपॉन में सिक्सटीन कॉस टू थीटा, ठीक है। तो डी थीटा के अपॉन में डी आर, आर का इंटू कर दो दोनों साइड, क्योंकि हमको ये चाहिए, तो आर का इंटू कर दो दोनों साइड, तो आर का आर में आर स्क्वायर आ जाएगा ना, सिक्सटीन कॉस टू थीटा, ठीक है। ये लिख दो टेन फाइव वन, पहला कर्व है तो टेन फाइव वन लिख लो। अब आर स्क्वायर की वैल्यू यहीं से रखना है फर्स्ट कर्व से, sixteen sine two theta upon में सिक्सटीन कॉस टू थीटा, ये कट गया। तो इक्वल में हमें क्या चाहिए, इक्वल के इस साइड टेन है, इक्वल के उस साइड टेन ही चाहिए, तो टेन टू थीटा, टेन से टेन चला गया ना, टू थीटा मिला, ठीक है। अब फ्रॉम इक्वेशन सेकंड से काम करो, तो यहाँ पर हम लिखेंगे from equation second, from equation second R square into में क्या है, sine two theta, R square equal sine two theta, ठीक है। और अब यहाँ से आर स्क्वायर की वैल्यू निकाल लो, मतलब आर को अकेला ही रखना है तभी डिफ्रेंशिएट करना विद रिस्पेक्ट टू थीटा के, ठीक है। तो यहाँ पे आर को अकेला छोड़ना है, इसको रफ कर दें तो आर के स्क्वायर इक्वल ये नीचे जाएगा, साइन होगा कॉसिक कर लो, क्या कर लो कॉसिक टू थीटा। अब डिफ्रेंशिएट कर लो विद रिस्पेक्ट टू थीटा के, तो कॉसिक का क्या होगा, कॉसिक कॉट होगा ना, कॉसिक का कॉसिक कॉट हुआ, लेकिन निगेटिव का होगा, निगेटिव का, क्योंकि सीओ से स्टार्ट है, माइनस छोड़ेगा। अब टू थीटा का अगेन करोगे, टू निकलेगा, फोर पहले से आठ कर दो, ठीक है। अब इसका क्या कर दो, हाँ ये वाला जो है टू से ये काट लो, ठीक है। अब रेसिप्रोकल कर लो, नीचे वाला ऊपर, ऊपर वाला नीचे, ठीक है। तो minus one upon four cosec two theta into में कॉट टू थीटा, ठीक है। आर का क्रॉस इंटू कर दो, तो माइनस का आर के अपान में four cosec two theta into में कॉट टू थीटा। अब आर का इंटू कर लो दोनों साइड, क्योंकि हमको ये चाहिए, ये पूरा पूरा बनाया जाता है ये वाला, तभी तो लिख सकते टेन फाइव। तो आर का इंटू किया, आर स्क्वायर आ गया four cosec two theta into में कॉट टू थीटा, ठीक है। इक्वेशन सेकंड यही था, आपको आर स्क्वायर की वैल्यू रखना है और इस साइड टेन फाइव टू रखना है। इसको हम रफ करते हैं, देख लो यहाँ पे ये रहा टेन फाइव टू और इक्वल में आर स्क्वायर की वैल्यू रख दो ये वाली, तो माइनस फोर आर स्क्वायर के रखोगे, ये नीचे पहुंचा दो तो फोर अपान साइन, साइन को ऊपर पहुंचाओगे कॉसिक बन जाएगा, कॉसिक टू थीटा, ठीक है। आर स्क्वायर की वैल्यू रख दी और अपान में जो चल रहा है उसे लिखो four cosec two theta into में कॉट टू थीटा, ये कट गया। अब इसको ऊपर लिखेंगे, कॉट को ऊपर लिखेंगे तभी तो टेन बनेगा। हमको इक्वल के उस साइड टेन ही बनाना है क्योंकि इक्वल साइड टेन इक्वल में बन गया। अब आपको क्या चाहिए यहाँ पे, मतलब टेन का टेन ही रहना चाहिए और माइनस हट जाए। तो बताओ भाई वन एट्टी मतलब पाई माइनस थीटा ले लो, और सेकंड क्वाड्रेंट जो पहले मिल जाए, मतलब जो क्वाड्रेंट पहले मिल जाए वही ले लो, क्योंकि टेन इसमें भी माइनस होता है, इसमें भी माइनस होता है, सेकंड और फोर्थ में टेन माइनस होता है। तो जो पहले क्वाड्रेंट मिल जाए उसी को पकड़ लो, एक सीढ़ी होती है, तो सेकंड पहले मिला, सेकंड वाला ये रख दिया, वन एट्टी माइनस थीटा होता है, तो ये टू थीटा यहाँ पे वही रखा। अब ये क्लियर हुआ कि इसे ओपन करोगे यही मैच होगा। अब फाइव टू की वैल्यू निकाल लो यहाँ से, तो टेन से टेन हटा दो, पाई माइनस का टू थीटा। अब देखो कौन ग्रेटर है, ये ग्रेटर है कि ये ग्रेटर है, जो ग्रेटर हो उसी के हिसाब से ये लगाना है फार्मूले। तो बता भाई कौन ग्रेटर है, ये ग्रेटर है ये, क्योंकि फाइव में से माइनस हो रहा है और यहाँ पे टू थीटा है, और फाइव तो बड़ा कोई चीज़ है, बड़ी में से अगर माइनस हो रही है और उतनी अलग रखे तो वो कहेगा हम तुमको ही माइनस कर रहे हैं, तुम हमसे क्या कंपेयर करोगे। ये पाई क्या बोलेगा, हम तुमको ही माइनस कर रहे हैं, तुम हमसे क्या कंपेयर करोगे। ये बड़ा है तो फाइव टू बड़ा होगा, क्या होगा, फाइव टू बड़ा होगा इफ यहाँ पे फाइव टू ग्रेटर होगा फाइव वन से, देन ठीक है, तो टू थीटा ये निकला था, ठीक है, तो अल्फ़ा के इक्वल फाइव टू में से फाइव वन माइनस कर लो, तो अल्फ़ा इक्वल पाई माइनस का टू थीटा और माइनस का टू थीटा, ठीक है, तो क्या मिलेगा हमको, अल्फ़ा के इक्वल पाई माइनस का फोर थीटा, क्योंकि two theta two theta plus हो जाएगा। अब थीटा की वैल्यू कहाँ से निकालोगे, इक्वल कर दो इक्वेशन निकल आएगी। तो from equation first and second का यूज करेंगे, किसका यूज करेंगे, from equation first and second का यूज करेंगे। चलो आर स्क्वायर के इक्वल कर लो, sixteen sine two theta equal ये भी आर स्क्वायर तो फोर के अपान में क्या मिलेगा, साइन टू थीटा, ठीक है। आर स्क्वायर बनाओ यहाँ पे, तो ये नीचे भेज दो, बन गया, इसका इसमें इंटू कर लो तो साइन स्क्वायर टू थीटा और फोर के अपान में सिक्सटीन आ जाएगा, मतलब इसका इसमें और इसको नीचे भेज दिया सिक्सटीन को, ये कट गया। तो साइन पावर हटा दो, ये पावर है तो वन अपान फोर रूट में आ जाएगा, तो साइन टू थीटा के equal one upon root two, नहीं नहीं फोर का टू ही निकलेगा। बताओ अब कितने की वैल्यू होती है, फोर्टी फाइव डिग्री की नहीं होती है, थर्टी डिग्री की होती है, तो पाई बाई सिक्स कर लो, साइन थर्टी डिग्री की वैल्यू होती है, ठीक है। साइन से साइन चला गया तो पाई बाई सिक्स मिला। अब थीटा की वैल्यू निकाल लो, pi by six, six two जा ट्वेल्व आ जाएगी। अब इसके आगे वहाँ पे लिखेंगे थीटा के equal pi by six two जा ट्वेल्व, ठीक है। इसलिए अब थीटा की वैल्यू इसमें रख दो, अल्फा के इक्वल पाई माइनस का फोर थीटा, तो alpha equal pi minus four into में theta pi by twelve, four three जा ट्वेल्व। अब यहाँ से हमको थीटा की मतलब वैल्यू रखने के बाद अल्फा की वैल्यू निकलेगी, तो pi minus pi by three, तो क्या मिला, टू पाई अपॉन थ्री मिला, थ्री वन जा थ्री, थ्री में से वन को माइनस करो तो टू पाई अपॉन थ्री मिलेगा। तो देखते हैं आंसर शीट मैच करते हैं। इसके बाद एक पार्ट बचा है फाइव वाला, मतलब फोर तक हो ही गए हैं, टू पाई अपॉन थ्री ही आंसर शीट निकली है। लास्ट पार्ट इसका करवाते हैं, फिफ्थ पार्ट, इसको हम रफ करेंगे फिर तो बताएंगे आपको। तो यहाँ पर आपको नंबर मतलब पार्ट चेंज करना है, लास्ट पार्ट है इसका, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो आर के इक्वल क्या है, ए के अपान वन प्लस का कॉस थीटा, ठीक है। और यहाँ पर है आर के इक्वल बी के अपान में वन माइनस का कॉस थीटा। तो आर के इक्वल में A upon one plus cos theta है, आर के इक्वल में B upon one minus cos theta है, ठीक है। लिख लो द गिवन कर्व लिख लो, तो द गिवन कर्व, आर के equal A upon one plus का कॉस थीटा, इसे इक्वेशन डालो फर्स्ट, आर के equal V upon one minus का कॉस थीटा। देखो यहाँ पे बी, बी है कि ए है, हाँ बी ही है, ठीक है। अब क्या करोगे, इक्वेशन सेकंड डाल लो, फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट ले लो, क्या ले लो, फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट, तो आर के इक्वल ए के अपान वन प्लस का कॉस थीटा है, कर दो differentiate with respect to theta के, क्योंकि आर की वैल्यू हमको मिल गई है, मिली है तो थीटा के विद रिस्पेक्ट टू करोगे तो जानते हो छोटे छोटे रिजल्ट आपको याद हैं, ये तो याद ही होगा ना, वन अपान एक्स का क्या होता है, minus one upon x square, ये यूज़ किया है, ठीक है। अब रेसिप्रोकल कर लो, डी थीटा ऊपर लिख लो, डी आर नीचे लिख लो, लेकिन इसका अगेन तो करो, इसका अगेन कौन करेगा, ठीक है, अगेन कर लो, वन का जीरो कॉस का माइनस साइन। अब देखो यहाँ पर हम क्या करेंगे, रेसिप्रोकल करेंगे, डी थीटा ऊपर जाएगा, डी आर नीचे जाएगा, इसे ऊपर लिख लो तो वन प्लस का cos theta whole power two upon में ये आ जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा ए साइन थीटा हो जाएगा, ठीक है। अब आर का इंटू कर लो दोनों साइड, तो आर डी थीटा के अपान डी आर, तो आर और वन प्लस का कॉस थीटा का होल स्क्वायर अपान में ए साइन थीटा। अब ये क्या बन गया देख लो, इसके इक्वल क्या है, टेन है ना, टेन, तो फाइव वन कर लो, क्योंकि फर्स्ट कर्व है तो फाइव वन आपको करना है। अब आर, आर की वैल्यू यही रखना है इक्वेशन फर्स्ट से, ए अपान वन प्लस का कॉस थीटा, ठीक है, और इंटू में वन प्लस का कॉस थीटा होल पावर कितनी है टू, अपान में ए साइन थीटा, ये काट दो, ये वन पावर कट गई, ठीक है, टेन फाइव वन इक्वल ऊपर क्या मिला one plus cos theta, upon में क्या मिला साइन थीटा, फिर मिल गया। ये कैलकुलेशन है हंड्रेड परसेंट यूज होती है। तो प्लस है तो प्लस कॉस टू थीटा का फार्मूला कॉस में लगाना है, लगा भाई प्लस है तो कॉस टू थीटा का फार्मूला कॉस में लगाना है, तो two cos square theta upon two minus one. अब ये कॉस बोलेगा, किससे बोला है, इस साइन से बोलेगा, कॉस बोलेगा इस साइन से, अगर मेरा एंगल हाफ हुआ है तो तुम भी करो, तो ये भी एंगल हाफ करेगा क्योंकि कॉस ने इससे बोला है, बोला है तो भाई एंगल तो हाफ करना ही पड़ेगा, किसी का कहना माना जाएगा। ये लो वन से वन कट गया, तुरंत ही टू से टू काट लो, वन पावर कट गई, तो टेन फाइव वन के इक्वल क्या मिलेगा, कॉस अपान साइन क्या हो गया, कॉट हो गया। क्यों कॉस अपान साइन क्या होता है, कॉट होता है ना, ठीक है। अब यहाँ पे टेन बनेगा तभी तो टेन से टेन हटेगा, तो टेन, अब केवल हमें ये चेंज करना है, मतलब कॉट का टेन, टेन का कॉट, तो नाइन्टी माइनस लेना है। अगर यहाँ पे माइनस और होता तो प्लस यहाँ पे लेते हैं, समझ गए। तो फाइव वन हमको पता चल गया, फाइव वन क्या पता चल गया, पाई बाई टू माइनस का थीटा अपान टू, ठीक है। अब फाइव टू निकालेंगे, इक्वेशन सेकंड आपको लेना है, इसको रफ करते हैं। फ्रॉम इक्वेशन सेकंड से समीकरण दो आपको लेना है, तो यहाँ पे लिखेंगे फ्रॉम इक्वेशन सेकंड, तो आर के इक्वल we के अपान में वन माइनस का क्या है, कॉस थीटा। डिफ्रेंशिएट कर लो विद रिस्पेक्ट टू थीटा के, तो डी आर के अपॉन डी थीटा, तो माइनस ऊपर नीचे वन पावर हो जाएगी, इंक्रीज इसका अगेन करोगे जीरो प्लस का साइन, क्योंकि सी ओ से स्टार्ट है माइनस छोड़ेगा, माइनस पहले से प्लस आ गया। अब रेसिप्रोकल कर लो, नीचे वाला ऊपर, ऊपर वाला नीचे, वन माइनस का cos theta whole power two के अपान में माइनस का we sine theta. अब इसके बाद में आर का इंटू कर लो दोनों साइड, तो आर डी थीटा के अपॉन डी आर इक्वल यहाँ पे क्या आएगा आर, तो वन माइनस का cos theta whole power two के अपान में माइनस का we sine theta, ठीक है। अब यहाँ से आपको लिख देना टेन फाइव टू, और एक बात ध्यान रखना है, आर की वैल्यू इक्वेशन सेकेंड से ये वाली रखना है। चलो भाई इसको रफ करते हैं, फिर बताते हैं आगे कैसे सॉल्व करोगे। तो ये पहले हम क्या करेंगे, टेन फाइव टू कर लेते हैं, ठीक है। आर की वैल्यू ये वाले रख लो, बी के अपान में वन माइनस कॉस थीटा, ये वाला रख लो, वन माइनस का cos theta whole power two upon में माइनस का we sine theta, minus का we sine theta, ठीक है। अब देखो वन पावर इसकी कैंसिल हो गई, वी से we cancel हो गया, तो टेन फाइव टू के इक्वल ऊपर क्या मिला, वन माइनस का कॉस थीटा अपान में नीचे इतना। अब देखो माइनस मिला है यहाँ पे, तो कैलकुलेशन ये वाली मिल गई, तो हंड्रेड परसेंट ये कैलकुलेशन यूज होती है, कहीं मिल जाए।
माइनस है तो कॉस टू थीटा का फार्मूला साइन में लगाना है, अगर प्लस है तो कॉस टू थीटा का फार्मूला कॉस में लगाना है। तो माइनस है तो कॉस टू थीटा का फार्मूला साइन में लगाना है। ये कैलकुलेशन वाई फिक्स है। नीचे क्योंकि अभी ये बोलेगा, ये कॉस किससे बोलेगा, साइन से। अगर मेरा एंगल हाफ हुआ है तो तुम भी करो। ये कॉस बोलता है, ये बोलेगा तो बोला इसने, ये देख लो ये बन गया। अब इससे ये काट दो और फिर जो बचा बाद में कैंसिल करेंगे, या कैंसिल कर लो, टू से टू गया, वन पावर कट गई, ये माइनस माइनस प्लस हो गया, इसीलिए ये माइनस ऐसे ही रखा। अब बताओ साइन अपान कॉस क्या हुआ, बताओ भाई। साइन अपान, क्योंकि ऊपर प्लस का साइन है नीचे माइनस का कॉस है, तो साइन ऊपर है कॉस नीचे है, टेन हो गया नेगेटिव का। अब बोलो भैया टेन का टेन ही रख, रखना है, केवल माइनस हटाना है, तो सेकंड क्वाड्रेंट से आपको हटाना है, ये माइनस सेकंड क्वाड्रेंट से हटाना है। क्या होता है, पाई माइनस होता है, ठीक है। टेन से टेन हटा दो, इसको रफ करते हैं, टेन से टेन हटा दिया तो pi minus theta upon two. अब इसमें देखो ये फाइव वन निकला, ये फाइव टू निकला। अब बताओ कौन इसमें ग्रेटर है, जल्दी बोलो कौन ग्रेटर है। यहाँ पाई में से माइनस हो रहा है, यहाँ पे नाइन्टी में से माइनस हो रहा है, मतलब ये बड़ा है, पाई और पाई बाई टू में ये बड़ा है, तो बड़े में माइनस हो रहा है, इसमें छोटे में माइनस हो रहा है। जब छोटे में माइनस हो रहा है और छोटा हो जाएगा, बड़े में माइनस हो रहा है छोटा तो थोड़ा सा रहेगा ना बड़ा, तो ये ग्रेटर है इससे, ये ग्रेटर है क्योंकि इसमें पाई है, इसमें नाइन्टी है। तो लिख दो इफ फाइव टू ग्रेटर है फाइव वन से, देन, देन कौन सा यूज़ करना है, अल्फा के equal five one minus five two. तो फाइव वन का तो यहाँ से हमने ले ही लिया है, फाइव टू ये वाला रख लो, तो pi minus theta upon two. अब बोलो ये माइनस का है, ये माइनस माइनस प्लस का हो गया, कैंसिल हो गया, तो पाई बाई टू तो निगेटिव का एंगल यार मिलेगा फिर तो। अगर फाइव टू ग्रेटर कर लिया, मतलब फिर एक बार जैसे फाइव वन क्या था मेरे पास, pi by two minus theta upon two, और फाइव टू क्या निकला था, फाइव टू निकला था pi minus theta upon two.
तो फाइव टू का पहले रखो, मतलब हमने यहाँ पे फाइव टू पहले, तो फाइव टू पहले और फाइव वन बाद में। थोड़ी मिस प्रिंट हो गई थी क्योंकि वो रफ नहीं किया ना, इसलिए दिक्कत हो गई, क्योंकि फाइव टू ग्रेटर है फाइव वन, तो फाइव टू की पहले रखो। तो यहाँ पे पाई बाई टू कर लो, यहाँ पे पाई कर लो, क्योंकि अब अल्फा की वैल्यू पॉजिटिव निकलेगी। ठीक है, वही हम कहाँ दिक्कत कहाँ पे हो रही है, दिक्कत इसलिए हो रही थी कि ये हम रफ नहीं किए थे, वही यूज किया था ना, इसलिए दिक्कत हो गई थी। ठीक है, कहाँ पे निकाल दें, यहाँ पे निकाल दें, चलो यहीं पे निकालते हैं, ये तो रूल है, ये सब इधर रूल चल रहे हैं। तो अल्फ़ा की वैल्यू पाई में से पाई बाई टू माइनस कर लो, तो कितना मिलेगा, पाई बाई टू मिलेगा ना। पाई में से पाई बाई टू माइनस करोगे, वन एट्टी में नाइन्टी माइनस करोगे, नाइन्टी तो मिलेगा ना। ठीक है, तो क्वेश्चन तीन तक रखते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन चलेगा इसके आगे फोर फाइव सिक्स और भी हैं, अगली क्लास में इसके आगे क्वेश्चन करवाएंगे। इस क्लास में यहीं तक रखते हैं। अगर ये मेरी क्लास अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना है और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना अपने फ्रेंड सर्किल में। मिलते हैं अगली क्लास में, आज के लिए इतना ही काफ़ी है। धन्यवाद।